हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे 10 से 15 ऐसे पौधे शेयर करूँगी दोस्तों जिन्हें प्लास्टिक की बोतल में लगाना बहुत ही आसान है और उनके नाम भी मैं आपको बताने वाली हूँ। ये प्लांट जो है बहुत ही आसानी से लग जाते हैं छोटी छोटी बोतल में और जो ये बोतल होती हैं ये दो से तीन साल आराम से चल जाती हैं दोस्तों। कम जगह में भी प्लांट लग जाते हैं और इनमें मिट्टी भी बहुत ही कम आती है। तो दोस्तों, सबसे पहला पौधा मैं जो आपसे शेयर करूँगी वो है ये गोल्डन हेज का प्लांट और ये छोटी सी छोटी bottle में बहुत ही आराम से लग जाता है। इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से चल जाती है। आप इस प्लांट को बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं छोटी सी bottle में और इसमें जो है फ्लावर भी आते हैं दोस्तों। तो इसके लिए आपको एक अच्छी वेल्डन मिट्टी बनानी होगी जिसमें आप जो है मिट्टी, गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट और सैंड के साथ एक अच्छी सी मिट्टी बनाकर आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। जब इस तरीके के प्लांट आप bottle में लगाएँ दोस्तों तो सबसे विशेष ध्यान एक ही बात का रखना है कि आपको ड्रेनेज बहुत अच्छा बनाना है ताकि इसमें पानी बिल्कुल भी ना ठहरे। तो दोस्तों, ये है सबसे प्यारा और बहुत ही सुंदर पौधा गोल्डन हेज का। ये देखिए दोस्तों, दूसरा है ये रेन लिली। ये रेन लिली का जो पौधा है ये बल्ब से लगाया जाता है। बल्ब मल्टीप्लाई होते रहते हैं और इससे हम ढेरों प्लांट इसके तैयार कर लेते हैं। बरसात में अभी बहुत अच्छी जब बारिश होगी दोस्तों तो इनमें बहुत अच्छे फूल भी आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए, ये एक मैंने छोटी सी जो दो लीटर की bottle आती है उसमें लगाया हुआ है। दो से तीन साल इस प्लांट को लगे हुए हो चुके हैं और इनमें फ्लावर भी बहुत सुंदर आते भी हैं इस bottle में भी। तो देखिए दोस्तों, ये पौधा आप ज़रूर लगाएँ bottle में और ये बहुत अच्छे फ्लावर भी आपको देगा। अगला पौधा है दोस्तों सदाबहार। सदाबहार एक ऐसा प्लांट है जो तो जो कि बड़ी से बड़े कंटेनर हो और छोटी सी छोटी बोतल में बहुत ही आसानी से लग जाता है। इनके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं, तो ये पौधा भी आप लगा सकते हैं। देखिए, बहुत छोटी सी bottle में लगा हुआ प्लांट है और ये एक मैंने जो है रेन लिली का बल्ब भी इसमें लगाया हुआ है। और ये देखिए, अगला पौधा है दोस्तों ये jade plant. Jade plant lucky plant है, कटिंग से बहुत ही आसानी से ये पौधा लग जाता है। ये देखिए, ये छोटी छोटी जो bottle आती हैं उनमें लगा हुआ ये प्लांट है और ड्रेनेज का आपको सबसे अच्छा विशेष ध्यान रखना है। इस प्लांट को आप ज़रूर लगाएँ दोस्तों, ये बहुत ही वास्तु के हिसाब से बहुत ही अच्छा प्लांट है। इसकी आप छोटी सी छोटी कटिंग भी लगाएँगे तो भी ये प्लांट आराम से चल जाता है। और ये देखिए, ये बहुत ही छोटी छोटी bottle हैं और ये तो बहुत ही छोटा सा है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप, बहुत ही छोटी है और इसमें मिट्टी भी बहुत कम है, लेकिन आप देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ। ये देखिए, प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी है, ये देख सकते हैं। तो ये पौधा आप ज़रूर लगाएँ दोस्तों, bottle में लग जाएगा। और ये देखिए, और अगला पौधा ये देखिए दोस्तों, ये रेन लिली है, ये भी मैंने bottle में ही लगाया है। bottle में मैंने बहुत सारी रेन लिली लगाई हुई हैं, ये देख सकते हैं। ये भी एक छोटी सी bottle है, इसमें भी मैंने ये रेन लिली लगाया हुआ है।
ये देखिए, ये स्नेक प्लांट है दोस्तों। स्नेक प्लांट बहुत ही अच्छा पौधा है, ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है। ये भी एक छोटी छोटी बोतलों में आराम से चल जाता है। कटिंग से ये पौधा बहुत ही आसानी से तैयार भी हो जाता है। तो ये पौधा भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये कनेर है। कनेर का प्लांट आप देखिए, ये दो लीटर की जो bottle होती है उसमें लगा हुआ ये पौधा है जो कि बहुत लंबा हो चुका है। आप इसकी लंबाई देखिए, दो लीटर की bottle में इस प्रकार प्लांट चल जाते हैं। फ्लावरिंग भी इनमें होती है। तो दोस्तों आप ज़रूर लगाएँ इस प्रकार की छोटी छोटी बोतल में। और ये देखिए, ये डेविल बैकबोन का प्लांट है, ये भी कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है ये पौधा। और ये देखिए, ये भी दो लीटर की जो bottle है उसमें लगाया हुआ है। दो से तीन साल इस प्लांट को हो चुके हैं दोस्तों लगे हुए। तो कटिंग से ये पौधा आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। अगला पौधा है दोस्तों, ये देखिए, ये है बेबी सनरोज का प्लांट जो कि कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। गर्मियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो ये भी एक छोटी सी बोतल में मैंने कटिंग ही लगाई हुई है, जो कि अब चल पड़ी है। अगला पौधा दोस्तों, ये है रियू का प्लांट, जिसे बोट लिली कहते हैं। इसे भी आप छोटी छोटी बोतलों में लगा सकते हैं। आप जो है इनको डीआईवाई करके भी लगा सकते हैं, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इन्हें आप हैंगिंग बास्केट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। डोरी लगा दीजिए और इन्हें आप बालकनी में हो या terracegarden में आप लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। मेरे पास ऐसे बहुत सारे प्लांट आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों, जो wastematerial के ऊपर लगे हुए हैं। भरमार है मेरे garden में wastematerial की। ये भी देखिए छोटी सी bottle है, इसमें ये लगा हुआ है मेरा पर्पल हार्ट का प्लांट, जो कि आप देखिए कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है। आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं। ये देखिए छोटी सी bottle, तो bottle में जो है मिट्टी भी कम आती है दोस्तों और जगह भी बहुत कम लेता है। तो ये बोतलों में प्लांट बहुत ही अच्छे से चल जाते हैं। इनको आप बिल्कुल भी ना फेंकें और इनमें प्लांट आप ग्रो करिए। ये देखिए दोस्तों, ये माजा की bottle है छोटी सी, और इसको एक प्लांटर की तरह देखिए मैंने बनाया हुआ है, डोरी लगा दी है इसमें। ये देखिए, और इसमें ये देखिए ड्रेसिना का प्लांट बहुत ही अच्छे से चल रहा है। आप देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ ऑल ओवर बहुत खूबसूरत है। तो ये प्लांट भी आप लगा सकते हैं दोस्तों। छोटी छोटी बोतल हैं, इनमें प्लांट बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। और सबसे बड़ी बात होती है दोस्तों, ना ही मिट्टी और जगह की कोई प्रॉब्लम हमें इस नहीं होती है। ये देखिए, ये भी bottle में लगा हुआ मेरा ड्रेसिना का प्लांट है। कटिंग से ये प्लांट बहुत ही आसानी से लग जाता है दोस्तों। तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं आराम से। जो भी प्लांट मैं आज आपको बताऊंगी वो सभी bottle में बहुत ही आसानी से लग जाएंगे, तो आप उनको ज़रूर लगाएं। और ये देखिए, ये बहुत ही छोटी सी bottle है और इसमें मैंने ये दो प्लांट लगाए हैं एक साथ ही दोस्तों। एक है जेड प्लांट और एक है ये पर्पल हार्ट का प्लांट, जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। आप देख सकते हैं प्लांट की ग्रोथ भी बहुत अच्छी है। तो ये जो भी प्लांट है दोस्तों, ये bottle में आराम से चल जाते हैं, तो आप इनको ज़रूर लगाएं। तो आज की वीडियो आपको मेरी कैसी लगी दोस्तों, पसंद आई होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Happy gardening.